सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग विष्णु पुराण से एक कथा सुनेंगे। यह कथा बड़ी ही धार्मिक है और मार्मिक है तथा आध्यात्मिक भी है। अतः इस कथा को बड़े ध्यान से सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा का आनंद आता है तथा कथा समझ में आता है। चलिए कथा को सुनते हैं। एक बार कुछ मुनि मिलकर विचार करने लगे कि किस समय में थोड़ा सा पुण्य भी महान फल देता है और कौन उसका सुखपूर्वक अनुष्ठान कर सकते हैं। वे जब कोई निर्णय नहीं कर सके, तब निर्णय के लिए व्यास जी के पास पहुँचे। व्यास जी उस समय गंगा जी में स्नान कर रहे थे। मुनि मंडली उनकी प्रतीक्षा में गंगा जी के तट पर स्थित एक वृक्ष के पास बैठ गई। वृक्ष के पास बैठे मुनियों ने देखा कि व्यास जी गंगा जी में डुबकी लगाकर जल से ऊपर उठे और शूद्रः साधु, कलियः साधु पढ़कर उन्होंने पुनः डुबकी लगाई। जल से ऊपर उठकर यशोसति साधु कहकर उन्होंने पुनः डुबकी लगाई। मुनिगण इसे सुनकर संदेह में पड़ गए। व्यास जी द्वारा कहे गए मंत्र नदी स्नान काल में पढ़े जाने वाले मंत्रों में से नहीं थे। वे जो कह रहे थे उसका अर्थ है, Kalyug प्रशंसनीय है, शूद्र साधु है, स्त्रियाँ श्रेष्ठ हैं, वे ही धन्य हैं। उनसे अधिक धन्य और कौन है? मुनिगण संदेह का समाधान प्राप्त करने आए थे, परंतु यह सुनकर वे पहले से भी विकट संदेह में पड़ गए और जिज्ञासा से एक दूसरे को देखने लगे। कुछ देर बाद स्नान कर लेने पर नित्य कर्म से निवृत्त होकर व्यास जी जब आश्रम में आए, तब मुनिगण भी उनके समीप पहुँचे। वे सब जब यथा योग्य अभिवादन आदि के अनंतर आसनों पर बैठ गए, तब व्यास ने उनसे आगमन का उद्देश्य पूछा। मुनियों ने कहा कि हम लोग आपसे एक संदेह का समाधान कराने आए थे, किंतु इस समय उसे रहने दिया जाए। अभी हमें यह बतलाया जाए कि आपने स्नान करते समय कई बार कहा था कि Kalyug ही प्रशंसनीय है, शूद्र साधु है, स्त्रियाँ श्रेष्ठ है और सर्वाधिक धन्य है। सो क्या बात है? यह बात यदि गोपनीय न हो तो हमें कृपा करके बताएँ। यह जान लेने के बाद हम जिस आंतरिक संदेह के समाधान के लिए आए थे उसे कहेंगे। व्यास जी उनकी बातें सुनकर बोले कि मैंने Kalyug, शूद्र और स्त्रियों को जो बार बार साधु साधु कहा, उसका कारण आप लोग सुने।
जो फल सतयुग में दस वर्ष जप तप और ब्रह्मचर्य आदि का पालन करने से मिलता है, उसे मनुष्य त्रेता में एक वर्ष, द्वापर में एक मास और कलयुग में केवल एक दिन में प्राप्त कर लेता है। जो फल सतयुग में ध्यान, त्रेता में यज्ञ और द्वापर में देवार्चन करने से प्राप्त होता है, वही कलयुग में भगवान श्री कृष्ण का नाम कीर्तन करने से मिल जाता है। कलयुग में थोड़े से परिश्रम से ही लोगों को महान धर्म की प्राप्ति हो जाती है। इन कारणों से मैंने कलयुग को श्रेष्ठ कहा है। शूद्र को श्रेष्ठ कहने का कारण बताते हुए व्यास जी ने कहा कि द्विज को पहले ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हुए वेदाध्ययन करना पड़ता है और तब गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने पर स्वधर्माचरण से उपार्जित धन के द्वारा विधि पूर्वक यज्ञ, दान आदि करने पड़ते हैं। इसमें भी व्यर्थ वार्तालाप, व्यर्थ भोजन और व्यर्थ यज्ञ उनके पतन के कारण होते हैं। इसलिए उन्हें सदा संयमी रहना आवश्यक होता है। सभी कार्यों में विधि का ध्यान रखना पड़ता है। विधि विपरीत करने से दोष लगता है। द्विज भोजन और पान आदि भी अपनी इच्छानुसार नहीं कर सकते। उन्हें संपूर्ण कार्यों में परतंत्रता ही रहती है। वे अत्यंत क्लेश से पुण्य लोकों को प्राप्त करते हैं, किंतु जिसे केवल मंत्रहीन पाक यज्ञ का ही अधिकार है। वह शूद्र द्विज सेवा से ही सदगति प्राप्त कर लेता है, इसलिए वह द्विज की अपेक्षा धन्यत्र है। शूद्र के लिए भक्ष्याभक्ष अथवा पेयापेय का नियम द्विज जैसा कड़ा नहीं है। इन कारणों से मैंने उसे श्रेष्ठ कहा है। स्त्रियों को श्रेष्ठ कहने का कारण बतलाते हुए व्यास जी ने कहा कि पुरुष जब धर्मानुकूल उपायों द्वारा प्राप्त धन से दान और यज्ञ करते हैं एवं अन्य कष्ट साध्य व्रतोपवास आदि करते हैं, तब पुण्य लोक पाते हैं। किंतु स्त्रियाँ तो तन मन वचन से पति की सेवा करने से ही उनकी हितकरणी होकर पति के समान शुभ लोक को अनायास ही प्राप्त कर लेती हैं, जो कि पुरुषों को अत्यंत परिश्रम से मिलते हैं। इसीलिए मैंने उन्हें श्रेष्ठ कहा। Kalyug शूद्र एवं स्त्रियों को साधुवाद देने का रहस्य बतलाकर व्यास जी ने मुनियों से कहा कि अब आप लोग जिस लिए आए थे वह कहिए। मैं आपसे अब सब बातें स्पष्ट रूप से कहूँगा। मुनियों को अपनी समस्याओं का समाधान मिल चुका था, इसलिए उन्होंने व्यास जी से कहा कि हम लोग आपसे पूछने आए थे कि किस समय में थोड़ा सा पुण्य भी महान फल देता है और कौन उसका सुखपूर्वक अनुष्ठान कर सकते हैं। इनका उचित उत्तर आपने इसी प्रश्न के उत्तर में दे दिया, इसलिए अब हमें कुछ पूछना नहीं है। बिना पूछे ही अपने प्रश्नों के उचित उत्तर पाने के कारण आश्चर्य से उत्फुल्ल नेत्रों वाले समागत तपस्वियों से व्यास जी ने कहा कि आप लोगों का अभिप्राय दिव्य दृष्टि से जानकर मैंने पूछे ही सब कुछ कह दिया। जिन लोगों ने गुण रूप जल से अपने समस्त दोष धो डाले हैं, उनके थोड़े से प्रयत्न से ही कलयुग में धर्म सिद्ध हो जाता है। शूद्रों को द्विज सेवा परायण होने से और स्त्रियों को पति की सेवा मात्र से करने से ही अनायास धर्म की सिद्धि हो जाती है। इसलिए ये तीनों धन्यतर हैं। सतयुग आदि तीन युगों में भी द्विज को ही धर्म संपादन करने में महान कष्ट उठाना पड़ता है। कलयुग में एक महान गुण है कि इस युग में केवल श्री कृष्ण का नाम, उनका कीर्तन, उनका बंधन ही कोई भी परम पद प्राप्त कर लेता है। व्यास जी के वचनों से अपनी शंकाओं का समाधान प्राप्त कर महाभाग ऋषिगण व्यास जी का पूजन कर और उनके कथनानुसार निश्चय कर अपने अपने स्थान को लौट गए। विष्णु पुराण से ही इसके पहले हम लोग जो कथा सुने हैं अभी अभी, वह विष्णु पुराण से था। कथा जो कि बताया, हम लोग जाने कि स्त्री शूद्र और कलयुग की क्या महानता है। इसमें व्यास जी ने सबके बारे में बहुत अच्छी तरह बताया और हम लोग उस कथा के माध्यम से समझे। एक कथा और है जो विष्णु पुराण से ही है। इस कथा को आप लोग थोड़ा मन ला के सुने और समझे। एक बार भगवान श्री कृष्ण हस्तिनापुर से दुर्योधन के यज्ञ से निवृत्त होकर द्वारका लौटे थे। यदुकुल की लक्ष्मी उस समय इंद्री लक्ष्मी को भी मात कर रही थी। सागर के मध्य स्थित श्री द्वारकापुरी की छठा अमरावती की शोभा को भी तिरस्कृत कर रही थी। इंद्र इससे मन ही मन लज्जित तथा अपनी राज्य लक्ष्मी से द्वेष सा करने लग गए थे। ऋषिकेश नंदन की अद्भुत राज्यश्री की बात सुनकर उसे देखने के लिए उसी समय बहुत से राजा द्वारका पधारे। इनमें कौरव पांडवों के साथ पांडे, चोल, कलिंग, बाहिक, द्रविड़, खस आदि अनेक देशों के राजा महाराजा भी सम्मिलित थे। इन सभी राजा महाराजाओं के साथ भगवान श्री कृष्ण सुधर्म सभा में स्वर्ण सिंहासन पर विराजमान थे। अन्य राजा महाराजागण भी चित्र विचित्र आसनों पर यथास्थान चारों ओर से उन्हें घेरे बैठे थे। उस समय वहाँ की शोभा बड़ी विलक्षण थी। ऐसा लगता था मानो देवताओं तथा असुरों के बीच साक्षात प्रजापति ब्रह्मा जी विराज रहे हो। इसी समय मेघनाद के समान तीव्र वायु का नाद हुआ और बड़े जोरों की हवा चली। ऐसा लगता था कि अब भारी वर्षा होगी और दुर्दीन सा दिखने लग गया था। पर लोगों को बड़ा आश्चर्य हुआ जबकि इस तुमुल दुर्दीन का भेदन करके उसमें से साक्षात देवर्षि नारद निकल पड़े। वे ठीक अग्निशिखा के सदृश नरेत्रों के बीच सीधे उतर पड़े। नारद जी के पृथ्वी पर उतरते ही वहाँ दुर्दीन वायु मेघनाथ का आडंबर समाप्त हो गया। समुद्र सादृश नृपमंडली के बीच उतरकर देवर्षि ने सिंहासनी श्री कृष्ण की ओर मुख करके कहा, पुरुषोत्तम, देवताओं के बीच आप ही परम आश्चर्य तथा धन्य है। इसे सुनकर प्रभु ने कहा, हाँ, मैं दक्षिणाओं के साथ आश्चर्य और धन्य हूँ। इस पर देवर्षि ने कहा, प्रभो, मेरी बात का उत्तर मिल गया। अब मैं जाता हूँ। श्री नारद को चलते देख राजाओं को बड़ा आश्चर्य हुआ। वे कुछ भी समझ न सके कि बात क्या है। उन्होंने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, प्रभो, हम लोग इस दिव्य तत्व को कुछ जान न पाए। यदि गोप्य न हो तो इसका रहस्य हमें समझाने की कृपा करें। इस पर भगवान ने कहा, आप लोग धैर्य रखें, इसे स्वयं नारद जी ही सुना रहे हैं। यो कहकर उन्होंने देवर्षि को इसे राजाओं के सामने स्पष्ट करने के लिए कहा। नारद जी कहने लगे, राजाओं सुनो, जिस प्रकार मैं इन श्री कृष्ण के महात्म्य को जान सका हूँ, वह तुम्हें बतलाता हूँ। एक बार मैं सूर्योदय के समय एकांत में गंगा किनारे घूम रहा था। इतने में ही वहाँ एक पर्वताकार कछुआ आया। मैं उसे देखकर चकित रह गया। मैंने उसे हाथ से स्पर्श करते हुए कहा, कूर्म, तुम्हारा शरीर परम आश्चर्यमय है। वस्तुतः तुम धन्य हो, क्योंकि तुम निःशंक और निश्चिंत होकर इस गंगा में सर्वत्र विचरते हो। फिर तुमसे अधिक धन्य कौन होगा? मेरी बात पूरी भी न हो पाई थी कि बिना ही कुछ सोचे वह कछुआ बोल उठा, मुने, भला मुझमें आश्चर्य क्या है? तथा प्रभो, मैं धन्य भी कैसे हो सकता हूँ? धन्य तो है ए देवी गंगा, जो मुझ जैसे हजारों कछुए तथा मगर नक्र सज्जादिकुंज जीवों की आश्रयभूता शरणदायिनी है। मेरे जैसे असंख्य जीव इनमें भरे हैं, विचरते हैं, घूमते हैं, तैरते हैं। भला इनसे अधिक आश्चर्य तथा धन्य और कौन है? नारद जी ने कहा, राजाओं, कछुए की बात सुनकर मुझे बड़ा कौतूहल हुआ और मैं गंगा देवी के सामने जाकर बोला, शरित श्रेष्ठ गंगे, तुम धन्य हो, क्योंकि तुम तपस्वियों के आश्रमों की रक्षा करती हो, समुद्र में मिलती हो, विशाल काय श्वापदों से सुशोभित हो और सभी आश्चर्यों से विभूषित हो। इस पर गंगा तुरंत बोल उठी, नहीं नहीं देव गंधर्व प्रिय देवर्षे, कलह प्रिय नारद, मैं क्या आश्चर्य विभूत या धन्य हूँ। इस लोक में सर्वश्चक परम धन्य तो समुद्र ही है, जिसमें मुझ जैसी सैकड़ों बड़ी बड़ी नदियाँ मिलती हैं।
इस पर मैंने जब समुद्र के पास जाकर उनकी ऐसी प्रशंसा की तो वह जल तल को फाड़ता हुआ ऊपर उठा और बोला, मुने, मैं कोई धन्य नहीं हूँ। धन्य तो है यह वसुंधरा, जिसने मुझ जैसे कई समुद्रों को धारण कर रखा है और वस्तुतः सभी आश्चर्यों की निवास भूमि भी यह भूमि ही है। समुद्र के वचनों को सुनकर मैंने पृथ्वी से कहा, देहधारियों की योनि पृथ्वी, तुम धन्य हो। शोभने, तुम समस्त आश्चर्यों की निवास भूमि हो। इस पर वसुंधरा चमक उठी और बड़ी तेज़ी से बोल गई, अरे संग्राम कलह प्रिय नारद, मैं धन्य वन्य कुछ नहीं हूँ। धन्य तो है ये पर्वत जो मुझे भी धारण करने के कारण भूधर कहे जाते हैं और सभी प्रकार के आश्चर्यों के निवास स्थल भी यही हैं। मैं पृथ्वी के वचनों से पर्वत के पास उपस्थित हुआ और कहा कि वास्तव में आप लोग बड़े आश्चर्यमय दिख पड़ते हैं। सभी श्रेष्ठ रत्न तथा सुवर्ण आदि धातुओं के शाश्वत आकार भी आप ही हैं। अतएव आप लोग धन्य हैं। पर पर्वतों ने भी कहा, महर्षि, हम लोग धन्य नहीं हैं। प्रजापति ब्रह्मा वे सर्व आश्चर्यमय जगत के निर्माता होने के कारण आश्चर्यभूत भी हैं। अब मैं ब्रह्मा जी के पास पहुँचा और उनकी स्तुति करने लगा। भगवन, एकमात्र आप ही धन्य हैं, आप ही आश्चर्यमय हैं। सभी देव दानव आपकी ही उपासना करते हैं, आपसे ही सृष्टि उत्पन्न होती है। अतएव आपके तुल्य धन्य कौन हो सकता है? इस पर ब्रह्मा जी बोले, नारद, इस धन्य, आश्चर्य आदि शब्दों से तुम मेरी क्यों स्तुति कर रहे हो? धन्य और आश्चर्य तो ये वेद हैं, जिनसे यज्ञों का अनुष्ठान तथा विश्व का संरक्षण होता है। जब मैं वेदों के पास जाकर उनकी प्रशंसा करने लगा तो उन्होंने यज्ञों को धन्य कहा। तब मैं यज्ञों की स्तुति करने लगा। इस पर यज्ञों ने मुझे बतलाया कि हम धन्य नहीं हैं, विष्णु धन्य हैं। वे ही हम लोगों की अंतिम गति हैं। सभी यज्ञों के द्वारा वे ही आराध्य हैं। तदनंतर मैं विष्णु की गति खोज में यहाँ आया और आप राजाओं के मध्य श्री कृष्ण के रूप में इन्हें देखा। जब मैंने इन्हें धन्य कहा, तब इन्होंने अपने को दक्षिणाओं के साथ धन्य बतलाया। दक्षिणाओं के साथ भगवान विष्णु ही समस्त यज्ञों की गति हैं। यह मेरा प्रश्न समाहित हुआ और इतने से ही मेरा कुतूहल भी निवृत्त हो गया। अतएव मैं अब जा रहा हूँ। यो कहकर देवर्षि नारद चले गए। इस रहस्य तथा संवाद को सुनकर राजा लोग भी बड़े विस्मय हुए और सबने एकमात्र प्रभु को ही धन्यवाद, आश्चर्य एवं सर्वोत्तम प्रशंसा का पात्र माना और सबने मिलकर बोला, जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।